नमस्कार। प्रादेशिक समाचार दर्शन के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको पिछले एक सप्ताह में प्रदेश भर में हुए महत्वपूर्ण कार्यक्रमों की जानकारी देते हैं। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। मन में कुछ कर गुजरने का जज्बा लेकर नीमच की लगभग एक सौ पैंसठ महिलाएँ और युवतियाँ पुलिस शासन द्वारा चलाए जा रहे पुलिस सशक्त वाहिनी के विशेष अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही हैं। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
पुलिस अधीक्षक सूरज कुमार वर्मा के निर्देशन में घुमक्कड़, अर्ध घुमक्कड़, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की महिलाएँ प्रतिदिन दोपहर दो से साढ़े पाँच बजे तक चलने वाले प्रशिक्षण में भाग ले रही है। प्रतिदिन के प्रशिक्षण में लिखित परीक्षा के साथ ही फिजिकल एक्सरसाइज भी कराई जा रही है। ट्रेनिंग में एक सौ पैंसठ पंजीयन के साथ ही पिचासी युवाओं ने भी अलग से अपना पंजीयन कराया है। लगभग 16 महिलाएँ ऐसी हैं जिनका विवाह हो चुका है और उनके संतान भी है, लेकिन घर परिवार की जिम्मेदारी निभाने के बाद प्रशिक्षण मैदान पर आने के साथ ही ये महिलाएँ ट्रैक सूट में नजर आती हैं। पुलिस प्रशासन का प्रयास है कि सभी महिलाएँ आने वाली परीक्षा में सफलता प्राप्त करें और देश सेवा का हिस्सा बने। एक फरवरी से प्रारंभ हुए इस कोचिंग एवं प्रशिक्षण सेंटर का समा, समापन तीन मार्च को होगा और इसमें महिला एवं बाल विकास विभाग भी सहयोग कर रहा है। गौरतलब तथ्य यह है कि तर्क शक्ति का प्रशिक्षण देने वाले मुकुल गोस्वामी स्वयं 80 प्रतिशत तक विकलांग है और अपनी बैसाखियों के सहारे कोचिंग सेंटर तक पहुंचकर प्रतिभागियों की तर्क शक्ति परीक्षण और प्रशिक्षण देने का कार्य कर रहे हैं। एडिशनल एसपी सुंदर श्री कुमार का कहना है कि इस प्रशिक्षण का मुख्य उद्देश्य गरीब एवं वंचित वर्ग को मुख्य धारा में जोड़ना है। उन्होंने बताया कि बांसड़ा समुदाय की महिलाएँ भी इस प्रशिक्षण में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है। प्रादेशिक समाचार दर्शन, नीमच, दिनेश प्रजापति।
पन्ना जिले को ऐसी सौगात मिलने जा रही है जिसका इंतजार शहर के लोग काफी वक्त से कर रहे थे। विश्व के बेशकीमती हीरो के लिए पहचाने जाने वाले पन्ना में एशिया का पहला डायमंड म्यूजियम बनने जा रहा है। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
बेशकीमती हीरों के लिए पन्ना को भारत में ही नहीं अपितु पूरे विश्व में जाना जाता है। पन्ना कलेक्टर संजय कुमार मिश्र ने बताया कि इस म्यूजियम में हीरे के इतिहास, महत्व, उत्खनन और तराशने एवं आभूषणों से जड़ने तक की जानकारी के साथ बुंदेलखंड का इतिहास, संस्कृति, पुरातत्व और मंदिरों की जानकारी भी एक साथ उपलब्ध कराए जाने की योजना है। इसके अलावा विदेशों में जहां भी डायमंड मिलता है उसकी जानकारी भी यहां मिलेगी। जिला प्रशासन इसका पूरा रोड मैप बना रहा है। इसी क्रम में हीरा उत्खनन परियोजना के कंसल्टेंट संकेत कम्युनिकेशन दिल्ली की टीम के साथ बैठक आयोजित की गई है। बैठक में विभिन्न राज्यों में डिजाइन किए गए म्यूजियम, मंदिर एवं टेलीफिल्म आदि का प्रदर्शन कर जानकारी दी गई। म्यूजियम में प्रवेश के लिए एक पोस्ट कार्ड साइज का एक प्रवेश टिकट भी रखा जाएगा, जिसके ऊपर हीरे का प्रिंट होगा। संकेत कम्युनिकेशन के दल ने म्यूजियम के निर्माण कार्य का भी अवलोकन किया है। म्यूजियम के सामने एक पन्ना व्यू पॉइंट बनाने का भी विचार है। ऐसे में खूबसूरत बनाए जाने के लिए म्यूजियम के पीछे की पहाड़ी को भी विकसित किया जाएगा, जिससे पन्ना का यह डायमंड म्यूजियम और भी मनमोहक बन सकेगा। समाचार दर्शन के लिए पन्ना से मैं दिलीप शर्मा।
कोटवार ग्रामीण जन और प्रशासन के बीच की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी है। इस कड़ी को मजबूत बनाने के लिए रायसेन कलेक्टर उमाशंकर भार्गव ने एक नई पहल की है। इस पहल के बारे में विस्तार से बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
जिले के सभी अनुविभागों में एसडीएम द्वारा कोटवालों के लिए प्रशिक्षण शिविर लगाकर न केवल उनकी समस्याओं का निदान किया जा रहा है, बल्कि कोटवारों में आत्मविश्वास जगाकर सक्षम और सशक्त बनाया जा रहा है। इसमें कोटवालों को पुलिस एवं होमगार्ड सैनिक द्वारा परेड का प्रशिक्षण दिया जा रहा है, ताकि उनमें अनुशासन की भावना विकसित हो और मनोबल में वृद्धि हो। कोटवार दल को फोर्स की तरह ही तैयार किया जा रहा है, ताकि कानून व्यवस्था एवं अन्य आवश्यकता के समय सैनिक की भांति काम कर सकें। जिले के बेगमगंज, गैरगंज तथा सिलवानी में आयोजित शिविरों में कोटवालों को बुनियादी और राजस्व संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देने के साथ ही वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जन और प्रशासन की अपेक्षाओं के अनुरूप सभी आवश्यक प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं। गाँव में सामाजिक सौहार्द बनाए रखने में भी कोटवार का महत्वपूर्ण योगदान होता है। गाँव में राजस्व संबंधी कार्यों के सुगमतापूर्वक संपादन के लिए उन्हें वर्तमान समय के हिसाब से तैयार किया जा रहा है। शिविरों में कोटवालों का स्वास्थ्य परीक्षण, उनकी समस्याओं का निराकरण, उनके अधिकार एवं सुविधा उपलब्ध कराना, जिन ग्रामीण कोटवालों को सेवा भूमि आवंटित है वह उस सेवा भूमि के संबंध में कोई विवाद तथा सीमांकन, अतिक्रमण, कब्जे का प्रकरण प्रचलन में है तो उसका तत्काल प्रभावी निराकरण किया जा रहा है। Pradeshik Samachar Darshan के लिए रायसेन से मैं दीपक कांकर।
अगले दो वर्षों में गेहूँ उत्पादन में राजगढ़ जिला विदिशा का रिकॉर्ड तोड़ेगा और बन जाएगा अव्वल। इसी दिशा में किए जा रहे प्रयासों के बारे में विस्तार से बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
राजगढ़ जिले के लिए वरदान साबित हो रही हैं सिंचाई परियोजना। राजगढ़ जिले में बनी मौनपुरा कुंडालिया परियोजना का लाभ अब जिले वासियों को मिलता जा रहा है। इस वर्ष में जिले में लगभग पच्चीस हजार हेक्टेयर जमीन तक बांध का पानी पहुंचाया गया है। आने वाले वर्षों में लगभग सत्तर हजार हेक्टेयर जमीन तक बाँध का पानी पहुँचाए जाने की योजना है। दो साल में लगभग दो लाख हेक्टेयर जमीन तक सिंचाई का पानी पहुंचेगा। इस योजना के पूर्ण होने से राजगढ़ जिला गेहूँ उत्पादन में पड़ोसी जिलों को पीछे छोड़कर अव्वल मुकाम पर पहुंचेगा। समाचार दर्शन के लिए कमल खस, राजगढ़।
वहीं कलेक्टर नीरज कुमार सिंह ने बताया कि
फसलों का रकबा बढ़ा है तथा गेहूँ उत्पादन में भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन राजगढ़ जिले द्वारा किया जा रहा है, जिसमें कि गत वर्ष हमने लगभग तीन हज़ार चौरासी हज़ार मैट्रिक टन गेहूँ का खरीदी की थी और इस साल भी इससे अधिक खरीदी करने की संभावना है। करीब छब्बीस हज़ार हेक्टेयर हमारा क्षेत्र मोहनपुरा बाँध के माध्यम से सिंचित हो गया है और जो भूमि बंजर पड़ी रहती थी उस पर अब गेहूँ की फसल लहलहा रही है। ये सिंचाई के साधन डेवलप होने से लोगों में एग्रीकल्चर को लेकर के जागरूकता आई है तथा राजगढ़ जिला एग्रीकल्चर के क्षेत्र में निरंतर विकास की तरफ बढ़ रहा है।
रतलाम जिले के ग्राम राजापुरा माताजी में पुरातत्व सर्वेक्षण और अनुसंधान विभाग द्वारा खुदाई की जा रही है। अधिक जानकारी दे रही हैं हमारी संवाददाता।
यहाँ माही नदी के तट पर पहाड़ी की खुदाई में सदियों पुरानी करीब 200 प्राचीन मूर्तियाँ, आधार स्तंभ और खंभे निकले हैं। स्थापत्य कला के ये नगीने परमार कालीन और लगभग 10वीं से 11वीं सदी के बीच में निर्मित माने जा रहे हैं। पत्थरों पर हजार साल पहले उकेरी गई देवी देवताओं की आकृतियों के साथ ही खजुराहो में बने मंदिरों के समान श्रृंगार रस से परिपूर्ण आकृतियाँ भी जमीन से बाहर आई हैं। पुरातत्वविदों के अनुसार रतलाम में इसी स्थान पर करीब एक हजार साल पहले भव्य चमत्कारी शिव मंदिर था, जो परमार राजवंश के राजाओं ने बनवाया था। प्राकृतिक सुंदरता के साथ साथ यह उत्कृष्ट वास्तुशिल्प और तंत्र साधना का एक प्रमुख केंद्र हुआ करता था। वापस पुरातत्व विभाग द्वारा कोशिश की जा रही है कि इस मंदिर को उसके उसी प्राचीन स्वरूप में दोबारा खड़ा किया जा सके। अगर ऐसा होता है तो यह जिले का ही नहीं बल्कि प्रदेश और देश का मुख्य पर्यटन स्थल बन सकता है। माही नदी, घाट, जंगल, पहाड़ के साथ माँ गढ़कंकाई शक्तिपीठ यहाँ पहले से विराजित है। समाचार दर्शन के लिए रतलाम से अदिति मिश्रा।
रीवा जिले में कोरोना टीकाकरण के दूसरे चरण में संभागायुक्त, कलेक्टर, आईजी, पुलिस अधीक्षक, राजस्व अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों समेत अन्य फ्रंटलाइन वर्कर्स का टीकाकरण किया गया है। विस्तार से जानकारी दे रही हैं हमारी संवाददाता।
टीकाकरण के प्रथम दिन कुशाभाऊ ठाकरे जिला अस्पताल में सर्वप्रथम संभागायुक्त को सबसे पहला टीका लगाया गया। इसी तरह अब तक जिले में 6,919 फ्रंटलाइन वर्कर्स को कोरोना के टीके लगाए जा चुके हैं। फ्रंटलाइन वर्कर्स के टीकाकरण का प्रथम चरण समाप्त हो गया है। इसमें कुल पंजीकृत फ्रंटलाइन वर्कर्स में से उन्यासी प्रतिशत को टीके लगाए जा चुके हैं। जिले में कुल आठ फ्रंटलाइन वर्कर्स का टीकाकरण के लिए पंजीयन किया गया था। इनमें राजस्व विभाग के 1348, ग्रामीण विकास विभाग के 1773, नगरीय निकायों के 1042, होमगार्ड के 207, जेल विभाग के 140 तथा पुलिस विभाग के 2409 अधिकारियों एवं कर्मचारियों को कोरोना के टीके लगाए गए। इसमें राजस्व विभाग के छियासी प्रतिशत, ग्रामीण विकास विभाग के अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत तथा पुलिस विभाग के बयासी दशमलव पाँच प्रतिशत अधिकारियों तथा कर्मचारियों का टीकाकरण किया गया। होमगार्ड विभाग के चौरासी दशमलव पाँच प्रतिशत तथा जेल विभाग के चौंसठ दशमलव आठ एवं नगरीय निकाय विभाग के अस्सी दशमलव पाँच प्रतिशत अधिकारियों कर्मचारियों का टीकाकरण किया जा चुका है। राजस्व, पुलिस, ग्रामीण विकास विभाग तथा नगरीय निकाय विभाग के सभी प्रमुख अधिकारियों को कोरोना के टीके लगाए जा चुके हैं। जिले के किसी भी अधिकारी कर्मचारी को कोरोना टीकाकरण से किसी तरह का दुष्प्रभाव नहीं हुआ है। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए रीवा से मैं आरती श्रीवास्तव।
सागर जिले में जल संरक्षण की दिशा में लगातार कार्य हो रहे हैं। यहाँ की खेत तालाब योजना के बारे में बता रहे हैं हमारे संवाददाता।
पिछले दिनों केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सागर जिले की ढाई हजार जल संरचनाओं का वर्चुअल लोकार्पण भी किया। इसके साथ ही केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सागर जिले के ग्राम पिपरिया गोपाल और ग्राम छुल्ला में चल रहे कार्यों की सराहना की। इसके साथ ही इसके लिए सोशल मीडिया पर साझा भी किया।
सतना जिले में पाँच वर्ष तक के बच्चों में बालकालीन बीमारियों जैसे गंभीर कुपोषण, एनीमिया, निमोनिया, दस्त, निर्जलीकरण के साथ अन्य बीमारियों की पहचान के लिए 20 मार्च तक दस्तक अभियान चलाया जा रहा है। अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
जिले में स्वास्थ्य एवं महिला बाल विकास की संयुक्त टीम घर घर जाकर दो लाख छिहत्तर हजार मासूमों की स्क्रीनिंग कर बीमारियों की पहचान कर बीमार बच्चों का प्रबंधन कर रही है और जरूरत पड़ने पर नजदीकी स्वास्थ्य केंद्रों में भर्ती कर निःशुल्क उपचार भी दिया जा रहा है। इसके अलावा एएनएम, आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता घर घर जाकर बच्चों की स्क्रीनिंग कर ओआरएस घोल, जिंक के उपयोग के बारे में जानकारी दे रही हैं और कुपोषित बच्चों पर फोकस कर उपचार दिया जा रहा है। जिले में चल रहे इस दस्तक अभियान में बच्चों में होने वाली गंभीर बीमारियों की जानकारी मिलेगी और उपचार ही मिलेगा, जिससे बाल मृत्यु दर में कमी आएगी। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
भारत सरकार की योजना के तहत अब प्रदेश में भी महिला सशक्तिकरण को लेकर महिला अपराध घटित होने वाले थानों में ऊर्जा महिला डेस्क की स्थापना की जा रही है। इसी के तहत सीहोर जिले के तेरह थानों में महिला डेस्क की स्थापना की जा रही है। इन थानों में महिला फरियादी की शिकायत महिला उप निरीक्षक सुनेंगी। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सीहोर संवाददाता।
सीहोर जिले के तेरह थानों में महिला ऊर्जा डेस्क की स्थापना की जा रही है। इन चयनित थानों में स्थापित महिला डेस्क का कक्ष अलग होगा, जहां पर महिलाओं की शिकायत सुनने के लिए महिला उपरीक्षक की पद स्थापना की गई है। खास बात यह है कि महिला पुलिसकर्मी महिलाओं की शिकायत पर कार्रवाई करेंगी। इससे महिलाएँ बेझिझक अपनी बात रख सकेंगी। इन ऊर्जा महिला डेस्क के लिए फ़िलहाल इन तेरह थानों को एक एक लाख रुपए की राशि दी गई है। इन तेरह थानों को तीन श्रेणी में बांटा गया है। ए क्लास थानों में महिला सब इंस्पेक्टर को प्रभारी बनाया गया है। इसके साथ दो प्रधान आरक्षक और चार आरक्षक होंगे। बी क्लास थानों में एक महिला सब इंस्पेक्टर देश प्रभारी बनाया गया है। इसके अलावा एक प्रधान आरक्षक और तीन आरक्षक होंगे। सी क्लास थानों में चार कर्मचारियों का स्टाफ रहेगा। इनकी प्रभारी महिला सब इंस्पेक्टर ही होंगी। महिलाओं के लिए स्थापित हेल्प डेस्क कक्ष पर महिलाएँ पहुंचकर अपनी शिकायत दर्ज कराएँगी। हर जगह के थाने में महिला डेस्क का नंबर, मोबाइल नंबर दिया जाएगा। इस नंबर पर महिलाएँ घर से भी कॉल करके मदद ले सकेंगी। हेल्प डेस्क के कक्ष में महिलाओं के बैठने के लिए पर्याप्त व्यवस्था की गई है। कक्ष में पानी की भी व्यवस्था की गई है। जब भी महिलाएँ दिए गए मोबाइल नंबर पर कॉल करेंगी तो महिला पुलिस कर्मचारी ही फोन को रिसीव करेंगी। इस संबंध में एडिशनल एसपी समीर यादव ने जानकारी देते हुए बताया कि।
सीहोर जिले के तेरह थानों को चयनित किया गया है और वो इस प्रकार से चयनित किया गया है कि इसमें जो भी महिला संबंधी अपराध होंगे उनको आ, महिला सब इंस्पेक्टर और उनकी डेस्क ही सुनेगी। इसमें सबसे अच्छी बात है कि आ, इन थानों को जो चयनित किया गया तेरह थानों को उनमें होने वाले महिला संबंधी अपराधों को आ, देखते हुए चयनित किया गया है।
Pradeshik Samachar Darshan के इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले सोमवार फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल।